Hello friends, chapter 2 electrochemistry class 12th, ठीक है। इस पे देखेंगे इलेक्ट्रोड विभव और मानक इलेक्ट्रोड विभव में संबंध, नर्नस्ट का समीकरण, ठीक है। नर्नस्ट इक्वेशन क्या होती है, बहुत ही आसानी से इसका पूरा डेरिवेशन हम लोग देखेंगे, ठीक है। ये इक्वेशन होती है, पूरा इसका डेरिवेशन करना आपको एकदम आसानी से सिखाएंगे। तो यार प्लीज वीडियो को आखिरी तक देखना। तो चलो बात करते हैं इलेक्ट्रोड विभव ई और मानक इलेक्ट्रोड विभव ई नॉट में संबंध, नर्नस्ट का समीकरण, नर्नस्ट इक्वेशन, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो देखो नर्नस्ट का समीकरण क्या होता है। देखो जो नर्नस्ट थे इन्होंने एक आपका इक्वेशन दी है, ठीक है। तो उस इक्वेशन का पूरा डेरिवेशन आपको बताएंगे। तो चलो देखते हैं। तो देखो पढ़ो, नर्नस्ट के अनुसार किसी भी प्रकार के उत्क्रमणीय इलेक्ट्रोड के ताप टी पर इलेक्ट्रोड विभव ई और उसके मानक अपचयन विभव या कह सकते हो मानक इलेक्ट्रोड विभव ई नॉट में निम्नलिखित संबंध होता है। इसी संबंध पे इक्वेशन दिए। देखो उत्क्रमणीय इलेक्ट्रोड, मान लो इलेक्ट्रोड आपको इसके पहले वाले वीडियो में हमने समझाया था। देखो मान लो कोई धातु है, जैसे वो जिंक, मान लो जिंक की हमने छड़ ली, उसे जिंक सल्फेट के विलयन में हम लोग डुबो दें तो ये जो आपका जिंक है, ये जो जिंक की छड़ है, ये इलेक्ट्रोड कहलाएगी। देखो जिंक सल्फेट के विलयन में डुबो दें तो जिंक की छड़ इलेक्ट्रोड कहलाएगी और इसके मध्य जो विभवांतर लगेगा उसे इलेक्ट्रोड विभव कहेंगे, ठीक है। तो अगर आप इसके पहले वाला वीडियो देखोगे तो आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखो बात करते कह रहा किसी नर्नस्ट समीकरण के अनुसार किसी भी प्रकार के उत्क्रमणीय इलेक्ट्रोड के ताप टी पर इलेक्ट्रोड विभव ई और उसके मानक अपचयन विभव ई नॉट में निम्नलिखित संबंध होता है, ठीक है। तो देखो मान लो कोई reaction M N plus plus N electron, उससे एम सॉलिड बन रहा है। एम का मतलब है कोई धातु या मेटल। मान लो कोई धातु जिंक है, ठीक है, उस जेड एन टू प्लस और प्लस वो दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण कर रही है, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने के बाद वो जेड एन सॉलिड बना रही है, ठीक है। ये रिएक्शन मान लो Z N two plus plus two electron से जेड एन सॉलिड बन रहा है, ठीक है। ये आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहे हैं, M N plus plus N electron M solid वाला भी लिख सकते हो या आप जिंक वाले का भी एग्जाम्पल ले सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए बता रहे हैं, देखो तब आपका नर्नस्ट का समीकरण क्या हो जाएगा, E equal to E naught minus two point three zero three R T upon N F log base में ten M solid upon M N plus. देखो ये जो एम सॉलिड इधर है ये ऊपर आ जाएगा, इसकी सांद्रता बटे में एम एन प्लस की सांद्रता, ठीक है। ये पूरा फॉर्मूला है नर्नस्ट का, ध्यान से समझो। एम सॉलिड ऊपर एम एन प्लस नीचे। देखो E equal to E naught minus two point three zero three R T upon M N F और लॉग बेस में ten M solid upon M N plus, ठीक है। तो ये है जहां ई आपका क्या है, इलेक्ट्रोड ई आपका क्या इलेक्ट्रॉन विभव है, ई नॉट आपका मानक इलेक्ट्रॉन विभव है, देख सकते हो ई इलेक्ट्रॉन विभव है, ई नॉट आपका मानक इलेक्ट्रॉन विभव है, ठीक है। और यहाँ पे आर क्या है, आर है गैस नियतांक, टी है ताप, एन है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, एफ है फैराडे नियतांक, ठीक है। तो ये पूरी बात आप समझ सकते हो। देखो इसका आगे भी डेरिवेशन अभी करेंगे हम लोग। और एक चीज और याद रख लो, सॉलिड और गैस की सांद्रता वन होती है। देखो यहाँ पे सॉलिड और गैस की सांद्रता जो होती है वन होती है, इसलिए हम यहाँ पे जो एम सॉलिड है इसकी जगह वन लिख देंगे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो E इक्वल टू हो जाएगा E naught minus two point three zero three R T upon N F log base में ten one upon M N plus. तो ये है आपका नर्स्ट का समीकरण, ठीक है। आपको क्या पता चला, सॉलिड और गैस के लिए मान एक होता है सांद्रता का, ठीक है, तो इसलिए आपका नर्स्ट का समीकरण ये आ गया। अब मान लो हम यहाँ पे टी का मान दो सौ अट्ठानवे केल्विन रख दे, आर जो गैस नियतांक इसका मान 8.314 रख दे और एफ का मान छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम रख दे, तब आपका क्या आएगा formula, E equal to E naught minus, देखो ये सारी वैल्यू आपको आर की जगह रख देना है, टी का मान आपको दो सौ अट्ठानवे, एन की जगह एन ही रहेगा, एफ की जगह छियानवे हजार पाँच सौ, ठीक है। तो देख सकते हो आपका जेड एन जैसे two plus plus two electron से जो जेड एन सॉलिड बन रहा था आपको बताया था, तो इस पे जो टू प्लस दो इलेक्ट्रॉन है ना, तो ये एन जो है इलेक्ट्रॉनों की ही संख्या है, ठीक है। दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, जितने भी इलेक्ट्रॉन हो एन आपके वही इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगा, और एफ का मान छियानवे हजार पाँच सौ। आप इसे जब पूरा सॉल्व कर लोगे, इसका गुणा उड़ा कर लोगे, तब आपको मिलेगा E equal to E naught minus zero point zero five nine one upon N into one upon M N plus, और यही आपका नर्स्ट का समीकरण होगा, ठीक है। आपका क्या फॉर्मूला पूरा निकल के आया, ये तो यही नर्स्ट का समीकरण है, नर्स्ट का इक्वेशन। तो पहले आपने क्या देखा था, इसका समीकरण E equal to E naught minus two point three zero three R T upon N F log base में ten M solid upon M N plus, ठीक है। इसके बाद हमने आपको बताया सॉलिड और गैस के लिए मान सांद्रता का वन होता है, तो हमने इसको पूरा लिखकर ऊपर वन लिख दिया। जहां टी का मान दो सौ अट्ठानवे केल्विन रखा, आर का मान eight point three one four, F का मान छियानवे हजार पाँच सौ। ये सारी वैल्यू रखने के बाद हमें जो पूरा नर्स्ट का इक्वेशन मिला वो क्या मिल गया, जब इसका गुणा उड़ा कर लोगे तो E equal to E naught minus zero point zero five nine one upon N into में one upon M N plus आपको मिल जाएगा, ठीक है। जहां ई आपका इलेक्ट्रॉन विभव है, ई नॉट आपका मानक इलेक्ट्रॉन विभव, एन आपकी इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, और जैसे एम एन प्लस लिखा है वैसे मान लो जिंक धातु हो तो जेड एन टू प्लस लिख देना, ठीक है। कोई भी धातु सी यू हो तो सी यू टू प्लस लिख देना। तो ये है आपका नर्स्ट का समीकरण, देख सकते हो पूरा कि नर्स्ट के अनुसार जो आपको बताया गया था किसी भी प्रकार के उत्क्रमणीय इलेक्ट्रॉन के ताप टी पर इलेक्ट्रॉन विभव ई और मानक इलेक्ट्रॉन विभव ई नॉट में संबंध, आपको ये M N M M N two plus plus N electron वाली लिख देनी, ठीक है, रिएक्शन, और फिर आगे पूरा डेरिवेशन कर दोगे तो आपके नंबर पूरे कोई नहीं काट सकता, ठीक है। तो देख सकते हो इस टाइप से पूरा डेरिवेशन करना है इसका नर्स्ट के समीकरण का, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये समीकरण आपका, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना।